नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंशुमन नायक और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Indian Defence News के डिफेंस टॉक सीरीज में, जहां पर हम रोज नए नए defence updates के बारे में बात करते हैं। तो चलिए देर न करते हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की पहली अपडेट भारत की indigenous technology cruise missile programme को लेकर है। अगर मिसाइल डेवलपमेंट प्रोग्राम की बात करें तो भारत के जितने भी मिसाइल डेवलपमेंट प्रोग्राम रहे हैं वो सभी के सभी काफ़ी सफल रहे। लेकिन इस पूरे प्रोग्राम में जो subsonic cruise missile development programme था, यानी कि निर्भय मिसाइल प्रोग्राम था, इसमें हमको काफ़ी सारा उतार चढ़ाव देखने को मिला था, जिसके बाद इसी को बेस करके drdo की तरफ से अभी इंडिजिनस टेक्नोलॉजी क्रूज मिसाइल और long range land attack cruise missile को डेवलप किया जा रहा है, जो कि करीब 1500 किलोमीटर तक स्ट्राइक कर पाएंगे। अब आमतौर पर हम अभी तक निर्भय मिसाइल में रशियन ओरिजिन सैटर्न 36 MT engine का इस्तेमाल कर रहे थे, जिसको बाद में एक इंडियन ओरिजिन इंजन से रिप्लेस करने का प्लान किया गया था, लेकिन फिर भी इसमें कुछ माइनर कंपोनेंट मौजूद थे जो कि हमको बाहर से इंपोर्ट करना पड़ता था। लेकिन अभी long range land attack cruise missile project में drdo की तरफ से कंप्लीट इंडिजिनस सिस्टम का इस्तेमाल करने का फैसला किया जा रहा है, यानी कि ये जो मिसाइल होगा इसमें 100% तक इंडियन सिस्टम का इस्तेमाल करके इसको बनाया जाएगा, जिसमें इसकी मेजर सब सिस्टम से लेके माइनर सब सिस्टम तक सभी के सभी भारत में ही बनाए जाने वाले हैं। इनिशियली इसको 90 से 95% तक ही इंडिजिनस सिस्टम से बनाने का प्लान किया गया था, यानी कि इसमें इनिशियली 90 से 95% तक इंडिजिनस कंटेंट मौजूद होने वाले थे, लेकिन अभी इसको 100% तक इंक्रीज करने की बात की जा रही है। drdo के मुताबिक ये हमारी ब्रह्मोस मिसाइल का एक चीपर अल्टरनेटिव होने वाला है, जो कि ब्रह्मोस से ज़्यादा दूरी तक भी स्ट्राइक कर पाएगा और साथ ही कॉस्ट के हिसाब से देखा जाए तो ये ब्रह्मोस मिसाइल के मुकाबले हमको लगभग 3 गुना के आसपास सस्ता पड़ने वाला है और आगे चल के हमारी रॉकेट फोर्स का एक मेजर ऑफेंसिव वेपन होने वाला है। अगला अपडेट इंडियन एयरफोर्स की तरफ से है। जब भारत और china के बीच रिसेंट फेसअप हुआ था, उसके बाद ही इंडियन एयरफोर्स की तरफ से रशिया से एडिशनल सुखोई और मिग 29 को खरीदने की बातचीत किया जा रहा था, जिसमें से जो एडिशनल 12 सुखोई थे उनको तो अभी एक्वायर किया जाने वाला है, लेकिन जो एडिशनल mig-29 को खरीदने का प्लान किया गया था उसे शायद अभी ड्रॉप करने का प्लान किया जा रहा है। अब इसके पीछे कई कारण हो सकते हैं। पहला रीजन तो ये कि पहले ये जो mig-29 रशिया हमको ऑफर कर रहा है, इनकी जो एयरफ्रेम एकदम से नए एयरक्राफ्ट होने वाले हैं और इनको यूपीजी स्टैंडर्ड में अपग्रेड करके रशिया भारत को ऑफर करने वाला है, लेकिन अभी के जो हालात हैं ऐसे में रशिया के साथ कोई भी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन को कर पाना बहुत ही मुश्किल हो रहा है और उस वजह से रशिया से एडिशनल डील करना संभव नहीं हो रहा है। इसके बाद अभी इंडियन एयरफोर्स की तरफ से भी अपनी mig-29 फ्लीट को धीरे-धीरे वक्त से पहले ही रिटायर करने का प्लान किया जा रहा है और इनको दो हज़ार 29 से 30 के बीच ही रिटायर करना शुरू कर दिया जाए और उसी वजह से अभी एडिशनल मिग 29 को अपनी सर्विस में इंडक्ट करना कोई फायदे का काम नहीं होने वाला, क्योंकि आगे चल के हम इसको 10 साल के बाद रिटायर करने वाले हैं। अभी के लिए इंडियन एयरफोर्स के पास टोटल 65 MiG-29Upg मौजूद है, जिनको एटीज के दौर में खरीदा गया था। अभी टेक्निकली इनकी सर्विस लाइफ यानी कि जिनको एटीज के दौर में खरीदा गया था उन एयरक्राफ्ट की सर्विस लाइफ 2025 के आसपास एंड होने वाला था, लेकिन इनको फर्दर अपग्रेड करके हम इनको 2035 के आसपास ऑपरेट कर सकते हैं। लेकिन इसी बीच जो ओल्डर एयरफ्रेम होंगे उनको 2030 के बाद ही रिटायर करना स्टार्ट कर दिया जाए। तो अभी जो एडिशनल MiG-29 को खरीदने की बात की जा रही थी तो उसको अभी खरीदने से हमको कोई खास फायदा नहीं होने वाला, इस वजह से अभी इस प्लान को ड्रॉप करने का फैसला किया जा सकता है। अगला अपडेट ड्रोन्स को लेकर, और अभी की बात करें तो ड्रोन्स मॉडर्न वॉरफेयर का एक मेन पार्ट बन चुके हैं। ऐसे में आप सभी जानते हैं कि पिछले दो सालों से भारत यूनाइटेड स्टेट्स से दो सी गार्डियन ड्रोन्स को लीज पर लेके ऑपरेट कर रहा था, जिसको खास करके हमारी navy ऑपरेट कर रही थी, और इसके बाद navy ऐसे ड्रोन को खरीदना चाहती थी और अभी ऐसे 18 ड्रोन को खरीदने का प्लान भी किया जा रहा है। इनिशियली से 30 ड्रोन को खरीदने का प्लान किया गया था, जिसमें से हर सर्विस से हम लोग 10-10 ड्रोन को इस्तेमाल करने वाले थे, लेकिन अभी इसे रिड्यूस करके 18 तक कम कर दिया गया और अभी हर सर्विस में 6-6 ड्रोन को इंडक्ट किया जाएगा। और ये पूरा डील जो ये navy की वजह से आगे बढ़ पा रहा है, क्योंकि navy सबसे ज़्यादा इसको आगे बढ़ाने के लिए प्रेशराइज कर रही थी। अब navy मेनली इन ड्रोन्स को नेवल सर्वेलेंस के लिए खरीदना चाहती है, जिसमें खास करके चाइनीज सबमरीन की एक्टिविटी को ट्रैक करना हमारा मेन एजेंडा होने वाला है। इसी वजह से navy की तरफ से बताया गया कि अगर ये डील फाइनल होता है तो इसमें जिन ड्रोन्स को navy की तरफ से खरीदा जाएगा, navy की तरफ से ऑपरेट किया जाएगा, उन सभी ड्रोन्स में specific anti submarine warfare capability मौजूद होना चाहिए। और इसी वजह से इसमें navy की तरफ से दो modular pods को भी ऐड करने की बात की जा रही है। navy इसमें जिन पॉड्स को ऐड करना चाहता है वो एक न्यूमेटिक डिस्पेंसर पॉड होने वाला, जिसमें DICASS यानी कि directional command activated snow buoy system या DIFAR यानी कि directional frequency analyse and recording buoys मौजूद होने वाले, जो कि दुश्मन की सबमरीन का पता लगा सकते हैं। और अगर navy इनको एक्वायर करना चाहता है तो अभी हम पी एट एयरक्राफ्ट की मदद से जिस तरीके से नेवल सर्वेलेंस को कर पा रहे हैं या अंडर वाटर डाटा या एक्यूस्टिक डाटा को हासिल कर पा रहे हैं, ठीक वैसे ही काम ये कर पाएंगे। और हमारी जो पी एट एयरक्राफ्ट होगा उनके ऊपर यहाँ से जो लोड होगा वो थोड़ा बहुत रिड्यूस हो सकता है। और इसके साथ ही जो ड्रोन्स है इनको हम पी एट एयरक्राफ्ट के मुकाबले काफ़ी लंबे समय तक ऑपरेट कर सकते हैं। इसके अलावा जनरल एटॉमिक्स की तरफ से अभी हमें एक मैरीटाइम रडार को भी ऑफर किया जा रहा है, जिसके साथ एक कंप्लीट सेंसर सूट भी मौजूद होगा और ये सिस्टम कई सौ किलोमीटर की दूरी से दुश्मन की वेसल्स का पता लगा सकते हैं। इसके अलावा जनरल एटॉमिक की तरफ से अभी army और एयरफोर्स के लिए भी तीन अलग-अलग तरह के पॉड्स को ऑफर किया जा रहा है, जो कि army की रिक्वायरमेंट और एयरफोर्स की रिक्वायरमेंट को मैच कर सकते हैं और खास करके इनको line of actual control region में ऑपरेट करने के लिए भारत को ऑफर किया जा रहा है।
अगला अपडेट भी ड्रोन्स को लेके, और अभी एक बार फिर से army की तरफ से ड्रोन्स को खरीदने के लिए एक और टेंडर को फ्लोट किया गया। इसमें टेक्निकली दो टेंडर यहाँ पे फ्लोट किए गए और इनमें कुल मिलाकर दो अलग-अलग कैटेगरी के ड्रोन को खरीदने का प्लान किया जा रहा है। इसमें से पहले कैटेगरी के अंदर 65 Tactical remotely piloted aircraft को खरीदने का प्लान किया जा रहा है और इसके साथ 10 runway independent remotely piloted aircraft system को खरीदने का प्लान किया जा रहा है। ये दोनों ही टेंडर अभी फर्स्ट ट्रैक मोड में फाइल किया जाने वाला है, तो इनको इमरजेंसी प्रोक्योरमेंट के अंदर खरीदा जा रहा है। इसमें से पहले कैटेगरी के अंदर खरीदे जाने वाले ड्रोन्स की बात करें तो ये या तो वीटॉल कैपेबल यानी कि वर्टिकल टेक ऑफ और लैंडिंग कैपेबल ड्रोन होना चाहिए, या फिर इनको कैटापल्ट की मदद से लॉन्च किया जा सकता है। इसके बाद इनमें सर्वेलेंस करने के लिए बेसिक सीसीटीवी कैमरा और एचडी पिक्चर क्वालिटी प्रोवाइड करने वाले सिस्टम मौजूद होना चाहिए, जो कि करीब 4000 मीटर की हाइट से भी टारगेट को डिटेक्ट और ट्रैक कर सकते हैं या फिर आइडेंटिफाई कर सकते हैं। इसके बाद इनकी मिनिमम ऑपरेटिंग टाइम की बात करें तो ये कम से कम 6 घंटे तक होना चाहिए और इसके बाद इनकी एयरफ्रेम की सर्विस लाइफ 4000 घंटा से कम नहीं होना और इनमें मिनिमम 1500 लैंडिंग तो ऑपरेट करने की कैपेबिलिटी होना चाहिए। इसके बाद जो रनवे इंडिपेंडेंट सिस्टम है इनको भी day night surveillance reconnaissance mission के लिए इस्तेमाल किया जाएगा, लेकिन फ़र्क इतना है कि इनको ऑपरेट करने के लिए कोई रनवे की ज़रूरत नहीं पड़ने वाला है। इसको मेनली दुश्मन की लोकेशन का पता लगाने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा, जिसमें दुश्मन की मोटार पोजीशन, व्हीकल मूवमेंट या कोई स्पेसिफिक पोजीशन को डिटेक्ट करने के लिए, ट्रैक करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है और सेम डाटा को आर्टिलरी फायरिंग को वहां पर डायरेक्ट करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, जिसमें हम लोग एक्यूरेटली दुश्मन का पोजीशन पर स्ट्राइक कर पाएंगे। अगला अपडेट एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर या Dhruv हेलीकॉप्टर को लेके। अभी रिसेंटली आपने देखा होगा हमारे एक Dhruv हेलीकॉप्टर को मुंबई के पास पानी में इमरजेंसी लैंडिंग करना पड़ा था। बताया गया था कि इस दौरान जो हेलीकॉप्टर था इसमें अचानक से पावर चला गया था और इस वजह से इस हेलीकॉप्टर के सारे कंट्रोल नाकाम हो गए थे। हालांकि इसमें किसी को भी कोई चोट नहीं आया था और ना ही हेलीकॉप्टर का जो मेन स्ट्रक्चर था उसको कोई डैमेज हुआ था, क्योंकि पानी में लैंड करने से पहले जो पायलट थे वो हेलीकॉप्टर की इमरजेंसी फ्लोटिंग सिस्टम को एक्टिवेट कर दिए थे, जिससे हेलीकॉप्टर पानी में क्रैश लैंड करने के बावजूद भी पानी में डूबा नहीं था। लेकिन इस हादसे के बाद अभी हमारी तीनों सर्विस में मौजूद सभी एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर के ऑपरेशन को कुछ समय के लिए बंद करने का फैसला किया जा रहा है और बताया जा रहा है कि जब तक इनिशियल इन्वेस्टिगेशन पूरा नहीं होता कि किस वजह से ये जो हादसा रिसेंटली हुआ था, तब तक हमारी तीनों डिफेंस सर्विस में मौजूद सभी एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर के अलावा हमारी इंडियन कोस्ट गार्ड की तरफ से भी ऑपरेट किए जाने वाले सभी एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर्स को भी कुछ समय के लिए ग्राउंडेड रखने का फैसला किया जा रहा है। लेकिन जहां तक मुझे लगता है कि हम सालों से इन हेलीकॉप्टर को ऑपरेट करते आ रहे हैं और आज तक ऐसा बहुत ही कम बार हुआ है जब हमें कोई ऐसी इमरजेंसी का सामना करना पड़ा है, तो ये जो भी टेक्निकल इशू अभी पाया जा रहा है ये उसी स्पेसिफिक यूनिट में ही हो सकता है या उसी कोई दिक्कत हो सकता है जिसका बाकी हेलीकॉप्टर के साथ कोई लेना देना नहीं होने वाला है। लेकिन एक प्रिकॉशन के तौर पर अगर इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट होने तक सभी हेलीकॉप्टर को यहाँ पे ग्राउंडेड रखने का प्लान किया जा रहा है तो ये भी एक अच्छी बात होने वाली है। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।